Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे साइन के बारे में ना जो आपको ये बताते हैं कि आप किसी के माइंड में ना हर वक्त ना घूम रहे हो। जब आप किसी के माइंड में हर वक्त घूमते रहते हो ना तो कई सारी चीज़ें वो सामने वाला पर्सन फील करता है और वो पर्सन जो फील करता है वो तो करता है, पर आपके साथ भी ना कई सारी चीज़ें होने लग जाती हैं। और ऐसे ही साइन के बारे में ना आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट, जो इंसान ना आपको बार बार इग्नोर कर रहा है ना, तो समझ जाइए कि उस इंसान के माइंड में ना आप बहुत ही ज़्यादा हावी हो। वो हर वक्त ना आपके बारे में ही सोच रहा है, क्योंकि जब कोई इंसान हमें इग्नोर करता है ना तो उसके माइंड में ना हमसे रिलेटेड ही बातें घूमती रहती हैं, हमसे रिलेटेड ही विचार उसके मन में आते रहते हैं। और जब उसे कुछ करने का सूझता नहीं है ना तो वो एक चीज़ डिसाइड करता है कि हमें ना इग्नोर करना। जब वो इंसान हमें इग्नोर करने लग जाता है ना तब समझ जाइए कि कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें, ये सारे एक्शन बस एक ही बात की तरफ इशारा करते हैं कि आप उसके माइंड में हावी हो, आपसे रिलेटेड विचार उसके माइंड में हावी है, आपसे रिलेटेड बातें हर वक्त 24 घंटे उसके माइंड में घूम रही है, इसीलिए उसने ये एक्शन लेने का फैसला किया है। और जब ये सारी चीज़ें आपके साथ हो रही हैं ना तो ये और कुछ नहीं, बस आपको इनडायरेक्टली ये बता रहा है कि आप उसके माइंड में ना हर वक्त ना चल रहे हो। और दूसरे नंबर का पॉइंट, वैसे लोग ना जो आपको बार-बार ब्लॉक करते हैं, फिर अनब्लॉक करते हैं, फिर ब्लॉक करते हैं, फिर अनब्लॉक करते हैं, और इसी तरह से ये ब्लॉक करना अनब्लॉक करने का खेलना चलता रहता है। जब ऐसा लोग आपके साथ करते हैं ना तो समझ जाइए कि ऊपर कौन है, आप हो। वो इंसान ना हर वक्त आपके बारे में ही सोच रहा है, आपसे रिलेटेड विचार उसके माइंड में आ रहे हैं, आपसे रिलेटेड बातें हर तरफ उसे हर समय ना चारों तरफ से घेरी हुई हैं। जब ये सारी चीज़ें वो इंसान अपने भीतर हर वक्त ना फील करते रहता है ना तो वो ये करना शुरू कर देता है। और ये एक्शन लेने का बस एक ही इरादा होता है कि जो चीज़ें वो इंसान फील कर रहा है ना वो आप भी फील करो, ताकि आपको भी पता चले जो उसके साथ अभी इस वक्त हो रहा है। जब ऐसा लोग करते हैं ना तो बस उनका इंटेंशन यही रहता है कि वो आपको उस लेवल तक फील करा सके जो वो अपने भीतर फील करें। इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको हर्ट करना चाहते हैं, बस वो ये चाहते हैं कि जैसे आप उनके माइंड में हावी हो ना, वैसे वो भी आपके माइंड में हावी हो सके, ताकि उन्हें ना थोड़ा सा चैन मिल सके। क्योंकि जब कोई इंसान हर समय हमारे बारे में सोचता रहता है ना तभी वो इस तरह के एक्शन ना ले सकता है। और तीसरे नंबर का पॉइंट, आपको हर समय ना ऐसी चीज़ें दिखाई देना जो जाने अनजाने आपको एक स्पेसिफिक पर्सन की तरफ, एक स्पेसिफिक इंसान की तरफ इशारा करती हैं। मान लीजिए कि कई बार आपको किसी चीज़ को देख के किसी एक पर्टिकुलर इंसान की याद आ गई, फिर उससे मिलती जुलती चीज़ें आपने दोबारा देख ली कुछ सेकंड्स के अंदर, फिर आपको इसकी याद आ गई। ऐसा ना आपके साथ पूरे दिन में कई बार हो चुका है और ऐसा कई दिनों तक चल रहा है। आप ध्यान भी नहीं दे रहे हो, आप इन चीज़ों को देखना भी नहीं चाहते, पर फिर भी ना आपको ये सारी चीज़ें बार बार नज़र आ जा रही हैं और आपको उस इंसान का ख्याल तुरंत आ जा रहा है। तो ये ना बस और कुछ नहीं, उस इंसान की वाइब्रेशन है जो आपको ना इस तरह से मिल रही है, ताकि आपको भी वही फील हो सके जो वो इंसान फील कर रहा है। कई बार जब हम किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा पावरफुली फील करते रहते हैं ना, तो उससे रिलेटेड चीज़ें हमारे आसपास ना दिखने लग जाती हैं। और जिसमें से ये जो लास्ट वाला साइन है ना, अगर आपके साथ हो रहा है तो ये कुछ नहीं, वो सामने वाले इंसान के मन में आप पूरे दिन चल रहे हो, जिस कारण ना कई बार ये वाइब्रेशन आके आपको अलग अलग चीज़ों के रूप में दिखाई दे रही हैं। ये थे कुछ ऐसे साइन जो हमें ये बताते हैं कि हम किसी के माइंड में ना हर वक्त ना चल रहे हैं। इसके अलावा भी कई सारे साइन होते हैं जो मैं आने वाले वीडियोस में आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.